वर्ल्ड हेल्थ और्गनाइजेशन की रिपोर्ट बताती है कि इस महामारी से संकरमित एक वेक्ती सुनिए एक वेक्ती सिर्व हपते दस दिन में सेंकडों लोगों तक इस बेमारी को पहुचा सकता है यानि यह आँख की तरह तेजी से फैलता है वर्ल्ड हेल्थ और्गनाइजेशन का ही एक और आँखडा बहुत महत्वपूर्ण है साथ्यों दुनिया में कोरोना वाइरस से संकरमित व्यक्तियों के संख्या को पहले एक लाग तक पहुचने में 67 दिन लग गए थे यानि एक लाग तक पहुचने में 67 दिन उसके बाद सिर्फ ग्यारा दिन में सिर्फ ग्यारा दिन में ही एक लाग नए लोग संकरमित हो गए यानि दो लाग हो गए सोचिए पहले एक लाग लोग संकरमित होने में 66 दिन लगे और फिर इसे दो लाग लोगों तक पहुचने में सिर्फ ग्यारा दिन लगे ये और भी बयावा है कि दो लाग संकरमित लोगों से तीन लाग लोगों तक ये बिमारी पहुचने में सिर्फ सिर्फ चार दिन लगे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कोरोना वाइरस कितनी तेजी से फैलता है और जब ये फैलना शुरू करता है तो इसे रोकना बहुत मुश्किल होता है साथ्यों यही वज़े हैं कि चीन, अमेरिका, फ्रांस, जर्मनी, स्पेन, इटली, इरान जैसे अनेक देशों में जब कोरोना वाइरस ने फैलना शुरू किया तो हालात बे काबू हो गए हैं और ये भी याद रखिए इटली हो या अमेरिका, इन देशों की स्वास्त सेवा, उनके हस्पिटल, उनके यहां आदूनिक संसाधन, पूरी दुनिया में बहत्रीन है, उनकी व्यवस्ताएं बहत्रीन मानी जाती हैं बावजुद इसके ये देश कोरोना का प्रभाव कम नहीं कर पाए, सवाल ये कि स्थिति में उमीद की किरान कहां है, उपाय क्या है, विकल्प क्या है, साथियों, कोरोना से निपटने के लिए उमीद की किरान, उन देशों से मिले अनुभव है, जो कोरोना को कुछ हद तक नियंत्रित कर पाए, हफ्तों तक इन देशों के नागरीक गरों से बार नहीं निकले, इन देशों के नागरीकों ने सत प्रतिशत, हंड्रेट परसंट, सरकारी निर्देशों का पानन किया, और इसलिए, ये कुछ देश अब इस महामारी से बाहार आने की और बढ़ रहे हैं, हमें भी ये मान कर चलना चाहिए, कि हमारे सामने सिर्फ और सिर्फ यही एक मार्ग है, एशह पंता हा, हमें गर से बाहर नहीं निकलना है, चाहे जो हो जाएं, गर में ही रहना है, सोच्यल डिस्टंसिंग, प्रदान मर्द्री से लेकर के गाउं के छोटे से नागरिक तब सब के लिए कौरोना से तभी बचा जा सकता है, जब घर की लक्ष्मन रेखा न लांगी जाएं, हमें इस महामारी के वाइरस का संक्रमन रोकना है, इसके फैलने की चेन को तोड़ना है,